क्या वा कई एक बार फिर्ट से होने जा रही है धीरज धूपर की मॉप से जिटिवी को शो कुंडली भागे जोहां एक तरफ अपने ट्रैक के कारण खोब लाइम लाइट बटोर रहा है तुम्हें दूसरी तरफ शक्ति अरोडा की एक्सिट ने शो को पसंद करने वाली जनत शो से शक्ति की एक्सिट की खबर से बेहत निराश हैं अपसेट हैं और मेकर से उन्हें शो में बनाय रखने की लगातार मांग कर रहे हैं तो वहीं इसे वीच धीरज का नाम फिर से शो में जुडने से फांस के बीच में अलग ही खुशी का माहौल देखा जा रहा है शो के दो बड़ी खबरे ये भी हम आपको चट से बता देते हैं पहली खबर फिर से लौट कर आ सकते हैं धीरज कुंडले भागे शो में धीरज ने करण का किरदार निभा कर लोगों का दिल खुब जीता हाला कि शो में कुछ साल कली पाने के बाद धीरज ने शो को अलबिदा कह कर सकते हैं कहा जा रहा है कि दीरज के शो में लीप के बाद entry होगी लेकिन करण के किरदार में नहीं बल्कि एक नए किरदार नए अंदाज में ये दावी इसलिए थोस तरह से कही जा रहे हैं क्योंकि धीरज को ओंगोइंग शो शेरगिल शेरगिल जलकी ओफ्यर होने वाल कि शो में 20 साल के जेनरेशन लेप के साथ श्रध्धा मा का किरदार प्ले करेंगे और शक्ति शो से आउट हो जाएंगे लेगिन अब लेटेस्ट अपडेट की माने तो शो में प्रीता और करण दोनों की मौत हो जाएगी और प्रीता की दोनों बेचियों के इद्गिर नया ट खुमेगा खब्रे है कि श्रध्धा प्रीता की बेटी काव्य के किरदार में लीप के बाद नसर आएंगे खब्रे यहीं खट नहीं होती बल्कि कहा तो ये तक जा रहा है कि शो के नई दीरज हो सकते है और इस तरह से काव्य और धीरज के नई किरदार के एkell शो का नया ट् तो ये है कि अगर मेकर्स ने ऐसे ही कहारी प्रैन की है तो नए ट्रैक पर जनता क्या वैसा ही प्यार लुटाएगी जैसे धीरज और प्रीता पर पहले लुटाया था आपको क्या लगता है अपनी उपीनिन शेर कीजिए हमारे साथ नेचे कॉमेंट सेक्शन में